दोस्तो कैसे हूँ आप लोग मैं आशा करता हूँ कि आप लोग काफी ज़्यादा अच्छे होंगे दोस्तो आज के वीडियो में रिवीव देने वाले हैं कमसूर्फ अप्लिकेशन के बाड़े में चलो हम first time यहां से इसे हम open करते हैं, आपको अगर इस application को download करना है तो इस video के description में या फिर play studio में जाकर से सर्च करोगे, कम सुर्प तो यह application आ जाएगा, तो दुस्तों first time इसमें आपको sign up करने को बोलेगा, तो sign up करने के लिए आपको काफी ज़्यदा interface दिया गया है, तो हम simply sign in with google पे click करेंगे, उसके बाद मेरे phone में जितना Gmail होगा, Gmail show हो जाएगा, आप लोग अपना कोई भी Gmail सेलेक्ट कर सकते हो, हमने भी अपना एक Gmail सेलेक्ट कर दिया है, जैसे आप Gmail को सेलेक्ट करोगे तो थोड़ा सा loading लेगा, उसके बाद यह कुछ permission माएगा तो आपको यहा Gmail या Gmail आप जो भी आपना यहां से सलेक्ट कर लो, उसके बाद कुछ इस तरह से आपका profile दिख जाएगा और यहां पर आप जो भी आपके सामने camera होगा, camera open हो जाएगा, उसके बाद यह कुछ इसका time condition है उपर में यहां पर देख सकते हो, और simply से आप इसे allow करोगे, उसके ब तो next भी कोई लड़का है, जैसे कि आप देख सकते हो, ऐसे यह randomly आपको call कराते रहना है, तो अगर आपको लड़की वैसे करना है, तो यहां पर gender वाले पर click करना है, और gender पर click करके female पर click करना है, लेकिन उसके लिए आपको यहां पर subscription लेना होगा, तब जाके आप लोग female स तो आपको यहां पर पैसा देना होगा, तो दोस्तो ऐसे यह application काम करता है, देख लोग कितना अच्छा से यह application काम करता है, हमने दो बार call लगा है, दो भार भी लड़के के पास call लग चुका है, तो दोस्तो ऐसे आप लोग भी call लगा के बाते कर सकते हो, तो दोस्तों चलो अब बताते हैं कि इसके प्रोफाइल में कैसे सेटिंग करते हैं तो यहाँ पर आपको टोटल प्रोफाइल दिख जाएगा अगर आप प्रोफाइल में जो चीज आप एडिट करना चाहते हो आप लोग काफी असानी से एडिट कर सकते हो यहाँ पर मेरा profile देख रहा है आप लोग भी अपना profile यहाँ पर काफी असानी से edit कर सकते हो और आप चाहते हो इस account को permanently delete करना तो वो भी feature आपको इसमें दिया गया है आप लोग नीचे देख सकते हो नीचे आपको यहाँ पर delete account का अफसन है आप यहाँ पर simply से delete my account फिर क्लिक करोगे उसका deactivate या फिर delete जो भी चाहो आप लोग यहाँ से काफी असानी से कर सकते हो देख सकते हो यह बोल रहा है पहले आप अपने email में एक बार login होके देख ले इसका जो भी एक link आया होगा उससे आपको select करना होगा तब ही जाके आप लोग इसका account permanently delete कर सकते हो तो दोस्तो इस application में अगर आपको और भी कोई problem हो तो नीचे comment box खुला है आप लोग comment करके बता सकते हो तो दोस्तो बस आज की वीडियो में यही था अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा था वीडियो को like करो चैनल पने हैं तो चैनल को subscribe कर लो ऐसे वीडियो हमेशा देखने के लिए दोस्तो मिलते हैं फिर किसे ऐसे next वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातरम